दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Technical Dilshad में। और आज इस video में आपको बताऊंगा Vivo Y12s phone में play store को डिसेबल kaise kare और play store को डिसेबल करने से होता क्या है। जैसे कि आप यहाँ पर हमारा फ़ोन देख सकते हैं, हमारे फ़ोन में यहाँ पर play store दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर हम play store को डिसेबल कर देते हैं तो यहाँ पर तमाम जितने भी एप्लीकेशन हैं सभी एप्लीकेशन हमें दिखाई देंगे, लेकिन play store यहाँ से हाइड हो जाएगा, play store दिखाई देना बंद हो जाएगा और play store काम करना बंद कर देगा। ऐसे में अगर किसी भी एप्लीकेशन में अपडेट आती है तो अपडेट नहीं कर पाएंगे और ना ही हम किसी एप्लीकेशन को play store से डाउनलोड कर पाएंगे। अब ऐसे में अगर आपका फ़ोन कोई ले लेता है और बार-बार गेम या फिर कोई ऐसा एप्लीकेशन इंस्टॉल कर देता है जिससे आपके फ़ोन की रैम पर फ़र्क पड़ता है, तो ऐसे में आप अपने फ़ोन को कुछ समय के लिए डिसेबल कर सकते हैं। और डिसेबल करने के लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन कर लेता हूँ और सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको अपने फ़ोन में एक फ़ीचर ढूंढना है, जिस फीचर का नाम है ऐप्स एंड नोटिफिकेशन। आप यहाँ पर ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पर टच करेंगे। अब आपके सामने ये इंटरफेस आ जाएगा। आप यहाँ पर सी ऑल ऐप्स पर टच करेंगे और नीचे की तरफ आप यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे और नीचे की तरफ स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर play store को ढूंढना है। जैसे कि हमें यहाँ पर play store दिखाई दे रहा है। आप यहाँ पर अगर चाहे तो यहाँ पर सर्च करने के बाद भी play store को ढूंढ सकते हैं। मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ प्ले, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं play store आ चुका है। आप यहाँ पर टच करेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने ये सेटिंग्स ओपन हो चुकी है। आप चाहे तो इस सेटिंग में डायरेक्ट भी आ सकते हैं। आप अपने फ़ोन में play store के ऊपर अपना फिंगर होल्ड करेंगे और आप यहाँ पर ऐप इन्फो पर टच करेंगे तो आपके सामने ये सेटिंग्स आ जाएगी। अब आप यहाँ पर डिसेबल पर टच करेंगे और आपके सामने ये पॉपअप आ जाएगा और आप यहाँ पर अब डिसेबल ऐप्स पर टच करेंगे। अब यहाँ पर हमारे फ़ोन से play store हाइड हो चुका है, play store गायब हो चुका है, या फिर ये कहूँ play store disable हो चुका है, play store अनइंस्टॉल हो चुका है। अब अगर आप यहाँ पर अपने मोबाइल के होम पेज में आएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे आपके फ़ोन से play store गायब हो चुका है, आपके तमाम एप्लीकेशन में आपको play store दिखाई नहीं देगा। दोबारा play store को आपको वापस लाना है तो आपको क्या करना है, अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद आप यहाँ पर ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पर टच करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर सी ऑल ऐप्स पर टच करेंगे। अब यहाँ पर आप ऊपर सर्च करेंगे play store. हम यहाँ पर play store सर्च करते हैं और अब आपको यहाँ पर एनेबल पर टच करना है और आपका जो play store है आपके फ़ोन में दोबारा दिखने लगेगा। जैसे कि मैं यहाँ पर अपने मोबाइल के होम पेज में आता हूँ और आप अब देख सकते हैं अब हमारे फ़ोन में play store दोबारा दिखने लगा है। तो इस तरह आप बड़ी आसानी से अपने फ़ोन में play store को डिसेबल कर सकते हैं। video अगर आपको पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे अगली इसी तरह की नॉलेजेबल video में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा और हमारी यह video देखने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।